सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें हमारे latest videos.
Hello friends, C programming language की इस ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। लास्ट के लेक्चर में हमने डिस्कस किया था the basics of 2D array, ठीक है। और in today lecture we will cover the declaration and initialization of 1D array at the compile time and at the run time, ठीक है। ओके, चलिए friends, first is ARR of 2, 3। ARR of 2, 3 का मतलब क्या है? हमारे पास में दो रोज हैं और तीन कॉलम है, that is the 2, 3 order, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि आप फर्स्ट रो पहले लिखें, ठीक है, मतलब जो पहली जो रो है उसमें कितने आएंगे टोटल, तीन कॉलम आएंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड, और उसके बाद में आप सेकंड रो को लिखें 4, 5 और 6। इस तरह से आप लिख सकते हैं, this is the first second. और जितने भी रोज हैं उनको आप कर्ली ब्रैकेट से लिखिए और बीच में आप कॉमा लगाइए। सेकंड रो को भी आप लिखिए और एट the end आप उसको अगेन कर्ली ब्रैकेट से क्लोज करके आप सेमी कॉलम लिखिए। This is how we represent a 2D array. मतलब एक तरह से स्पेसिफाइड हो गया कि ये आपकी फर्स्ट रो है, ये आपकी सेकंड रो है और उसके अंदर कितने हैं, तीन तीन कॉलम है, ठीक है। अगर आप ये नहीं करना चाहें, स्पेसिफाइड नहीं करना चाहेंगे, this is a row by row storage, तो आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, मतलब टोटल एलिमेंट्स को आप कंटिन्यूस फॉर्मेट में लिख दें तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। कंपाइलर ऑटोमेटिकली यहाँ समझ जाएगा कि ये कितने बाय कितने का एक मैट्रिक्स बन रही है, ठीक है। तो दोनों ही यहाँ पे वैलिड हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बोथ are valid syntax, ठीक है। हम initialization और कंपाइलेशन कब कर रहे हैं? रन टाइम पहले, मतलब प्रोग्राम एग्जीक्यूशन से पहले ही हम एरे में इनिशियलाइज कर रहे हैं। That is the compile time initialization of the array, 2D array. अब देखिए फ्रेंड्स, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एक बात आपको ध्यान रखनी है, मैंने कई बार इसका क्वेश्चंस जो है MCQs में, एग्जाम में कहीं देखा है, इसलिए मैं आपको यहाँ से डिस्कस कर रहा हूँ। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? Mention the size of row is optional but the size of column must be specified. आपने यहाँ लिखते हैं ARR, यहाँ पे रो और ये column, that is the row and that is the column, ठीक है। ये रूल ये कहता है कि आपको कॉलम की साइज स्पेसिफाई करना कंपलसरी है, बट आप अगर रो की साइज स्पेसिफाई ना करें तो it's totally optional, करो या मत करो कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको कॉलम की साइज स्पेसिफाई करना कंपलसरी है। अगर आपने नहीं किया तो वहाँ पे एरर आ जाएगी। लाइक फर्स्ट हम देखते हैं, हमने यहाँ पे रो की साइज़ को स्पेसिफाई नहीं किया बट कॉलम की साइज़ को स्पेसिफाई किया है, तो it's a valid.
ये चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड जो फॉर्मेट में हमने यहाँ पे रो की साइज को स्पेसिफाई किया है बट कॉलम की साइज को स्पेसिफाई नहीं किया है, तो ये क्या हो जाएगा, एक invalid. This is the invalid for 2D array. और लास्ट में भी हमने यहाँ पे जो है कॉलम को स्पेसिफाई नहीं किया है और रो को भी स्पेसिफाई नहीं किया है। वैसे तो रो को हम स्पेसिफाई करें या नहीं करें उससे कोई फ़र्क नहीं आएगा, बट हमें कॉलम को स्पेसिफाई करना ज़रूरी है और हमने यहाँ पे कॉलम को स्पेसिफाई नहीं किया है कि इस कॉलम की साइज़ क्या है, सो ये भी क्या हो जाएगा, एक इनवैलिड। तो रूल आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि mention the size of the row is optional but size of the column must be specified. आपको जब आप कंपाइल टाइम पे 2D array का initialization आप कर रहे हैं तो आपको वहाँ पे कॉलम की साइज स्पेसिफाई करना 100% कंपलसरी है। रो को आप करें या नहीं करें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। सो I think आपको ये कंपाइलेशन टाइम का Declaration और initialization समझ में आ गया होगा related to the 2D array. चलिए फ्रेंड्स, अभी हमने देखा कि 2D array का कंपाइलेशन टाइम पे हम किस तरह से इनिशियलाइज कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि रन टाइम पे हम 2D array का initialization हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। So let us take example main, ठीक है। हमने एक 2D array को लिया है और उसकी साइज हमने ली है लेट से 2, 3 और दो वेरिएबल हमने यहाँ पे ले लिए हैं i और j, क्योंकि हमें दो वेरिएबल की ज़रूरत पड़ेगी। सो यहाँ पे मैं एक मैसेज डाल देता हूँ, enter the elements in 2D array, ठीक है, डबल कोट्स हम लगा देते हैं। Then we apply the for loop, क्योंकि हमें 2 × 3 मतलब टोटल 6 बार इनपुट लेना है, एक बार तो इनपुट लेना नहीं है। टोटल एरे के अंदर कितने इनपुट आएंगे, 6 बार इनपुट आएगा। तो यहाँ पे हम लूप अप्लाई कर देंगे, ठीक है। फर्स्ट जो लूप होगा वो किसके लिए होगा, रो के लिए होगा, और रो की हमने साइज क्या दे रखी है, 2। So I is equal to 0, I is less than 2 और I plus plus. Same second जो लूप होगा वो किसके लिए होगा, कॉलम के लिए होगा। J is equal to 0, j is less than 3 और j plus plus, ठीक है। और यहाँ हम लिख देते हैं scanf %d, एक ही एलिमेंट है, %d किस एलिमेंट का टाइप क्या है, इंटीजर है, तो इसलिए हमने यहाँ %d लगाया है। Ampersand ARR of I and J, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि एक सिंगल एलिमेंट को हम दो डायमेंशन से अगर पहचान रहे हैं तो वो क्या है हमारा 2D array है, इसलिए मैंने यहाँ पर आई और जे लिखा है। ठीक है, ये फर्स्ट फॉर लूप की बॉडी ख़त्म हुई, ये सेकंड फॉर लूप की बॉडी ख़त्म हुई है, ये और ये। ठीक है, चलिए अब हम इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। दो वेरिएबल लिए हैं हमने, आई और जे, दोनों को अभी इनिशियली हमने 0 से इनिशियलाइज कर लिया है। चेक the condition first, हम यहाँ पे आएंगे, then compiler यहाँ जंप करेगा, 0 less than 2, condition is true. Condition true है तो हमने जो इनर वाला जो फॉर लूप है वहाँ जंप करेगा। जे की वैल्यू भी हमने 0 से इनिशियलाइज कर रखी है, कंडीशन हमने चेक की 0 लेस देन 3, ये भी कंडीशन ट्रू है, यहाँ पे जंप किया, अगेन यहाँ पे, और जो स्कैनएफ है वो इसमें इनपुट ले लेगा। एलिमेंट कितने हैं हमारे पास में, 6, 1 2 3 4 5 और 6। ठीक है, सो 0 0, ठीक है, क्योंकि आई और जे दोनों की वैल्यू 0, उस पर हम इनपुट ले लेंगे यूजर से, और लेट से यूजर ने इनपुट लिया है वहाँ पे 10। ठीक है, अगेन ये एग्जीक्यूट होने के बाद में जे की वैल्यू है इंक्रीमेंट होगी, जे यहाँ पे 0 से हो जाएगा 1, सो 1 is less than 3। ठीक है, कंडीशन ट्रू, फिर से ये इनपुट लेगा नेक्स्ट एलिमेंट के लिए 20, अगेन जे की वैल्यू इंक्रीमेंट होगी 2, so 2 less than 3, condition again true, 30 next input में लिया, जे की वैल्यू अगेन इंक्रीमेंट होगी 3 और 3। अब ये कंडीशन क्या हो चुकी है यहाँ पे, फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स होगी, जो इनर वाला जो फॉर लूप है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, और ये अगेन यहाँ पे वापस जो आउटर मोस्ट का जो फॉर लूप है यहाँ पे जंप करेगा। आई की वैल्यू कितनी थी यहाँ पे, 0, इनिशियली 0 थी, और उसके बाद में आई की वैल्यू में इंक्रीमेंट हुआ और ये इसने यहाँ पे जंप किया। सो आई की वैल्यू 0 से कितनी हुई, 1, again 1 is less than 2। First row के लिए काम हो गया, अभी सेकेंड रो के लिए हो रहा है। ठीक है, अगेन वापस से जे की वैल्यू 0 से इनिशियलाइज होगी और ये लूप अगेन 3 बार फिर से चलेगा, और 3 बार लेट से लूप एग्जीक्यूट हुआ, मान लीजिए 40, 50 और 60, तीन वैल्यू उसने इनपुट ले ली है। ठीक है, अगेन फिर से वो वापस ऊपर जाएगा आउटर वाले फॉर लूप पर, जे की आई की वैल्यू अगेन इंक्रीमेंट होगी 2 से 1 से क्या हो जाएगा 2, so 2 is less than 2, condition क्या, फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुई ये टोटली क्या हो जाएगा यहाँ पे बाहर आ जाएगा।
ठीक है, तो हमने जितने भी इस एरे को हमने डिक्लेयर किया था 2, 3, उसमें हमने जो 6 जो वैल्यूज़ थी वो इनपुट में ले ली है। अगर आपको ये वैल्यूज़ प्रिंट करवानी है फ्रेंड्स तो कुछ नहीं करना है आपको, ये जो फॉर लूप है आप बिल्कुल इसको एज it is लिख दीजिए और यहाँ printf की जगह आप लगा दीजिए क्या, सॉरी scanf की जगह आप क्या लगा दीजिए यहाँ पे printf, और ampersand नहीं लगाएंगे, और आप यहाँ पे न्यू लाइन से एलिमेंट्स को प्रिंट करवा सकते हैं। सो सेम यही तरीका है 2D array को प्रिंट करवाने के लिए। जैसे हमने यहाँ इनपुट लिया वैसे आप 2D array को प्रिंट भी करवा सकते हैं। बट फ्रेंड्स इसका जो एग्जीक्यूशन है कि आउटर से इनर फॉर लूप कैसे आएगा, इनर फॉर लूप में वो कैसे एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद में आउटर फिर से जाएगा और ये टोटली एग्जीक्यूट कैसे होगा, ये आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए और इसकी आपको प्रैक्टिस करते रहना चाहिए ताकि आपको एकदम क्लियर हो जाए, आप इसमें उलझे नहीं। क्योंकि अगर आपको ये क्लियर हो जाएगा तो आप इससे रिलेटेड जो MCQs हैं, क्वेश्चंस हैं, वो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, <clears throat> तो I think this is the how we take the input in the 2D array at run time. Okay, I think ये टॉपिक जो है at the compilation time, at the run time 2D आपको क्लियर हो गया होगा। डियर फ्रेंड्स, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करिए, और अगर आपके कोई कमेंट्स हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख के हमें भेजिएगा। And thank you so much for watching this video.